आज जो मैं यहाँ पर आपको बोलने वाला हूँ, हो सकता है उसमें से कुछ बात है, सुनने में आपको कड़ भी भी लगते हैं, लेकिन एक एक बात सच है, जब भी आप दुखी होते हो, तो उसकी सिर्फ एक वजे है, जैसा आप चाहते हो, वैसा नहीं हो रहा है, यानि कि ये जिन्दगी आपके साथ से नहीं चल रही है, तो आप जो मैं बोलने वाला है, उसको ध्यान से सुने, क्या जिन्दगी ने ठेका लिया है आपको साथ कोई एग्रिमेंट साइंग किया था, कि वो सिर्फ और सिर्फ आपके साथ से ही चलेगी है, अरे मेरे भाई, चाहते आपकी है, खौईशे आपकी है, तो अगर उसको पूरा करना है, तो उसकी जिम्मेदारी भी आपकी है, अरे जिन्दगी को कोई फर्फ नहीं पड़ता है, क्या आप चाहे जीओ या मरो, लेकिन अगर आप जीना चाहते हो, तो अपनी जिन्दगी को दोश देना बंद कर, और खुद को इस लाइक बनाओ, जो भी आप चाहते हो, वो खुद चल करके आपके पास में है, अपने दिमाग को सलूशन पर फोकस कर, प्रॉब्लम्स पर नहीं है, बैठे बैठे बस रोते मत रहो, कि मुझे ये नहीं मिला, मुझे वो नहीं मिला, मुझे ये चाहिए, मन को हलका कर, लेकिन उसके बाद अपने अंदर से अपनी पूरी एनरजी से बोलो, बस आप बहुत हो, अब मुझे आगे बनाओ, अभी तो मैंने ठीक से जिद्धी की शिरुवात भी नहीं करी है, अभी तो आगे बताने ही क्या क्या करना है, आपके अंदर ताकत की कोई कम पुरी तरह से समेट करना है, इखटा करना है, और एक जगे पर फोकस करना है, और याद रहे, फोकस रास्ते पर करना है, मन्जिल पर नहीं क्योंकि अगर मन्जिल के ख्यालों में ही खोई रहे, तो रास्ते से बटक जाओ, लेकिन अगर ध्यान रास्ते पर रहा है, तो नहीं है पस चलते रहने अगर कभी ठख जाओ तो कुछ देर अराम कर ले लेकिन किसी भी हालत रुकना नहीं है पस चलते रहे कभी गुजरा हुआ कल तो कभी आने वाला पल आपको रुपने की पूरी कोशिश करें कभी रुलाए तो कभी दराए लेकिन आपको रुपना नहीं बस चलते रहें चलते रहें झालते रहें कर दो मौ मौ मौ